हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को बारी बारी से ज़रूर देखेंगे तो आपकी English ज़रूर इम्प्रूव होगी। So without wasting much time let's get started now. एक दिन रमेश ने अपनी पत्नी से बाजार जाकर एक मच्छरदानी खरीदने को कहा। तो दोस्तों सबसे पहले यह किस टेंस में है? सिंपल पास्ट टेंस, यानी कि subject plus verb two plus object. इसके बाद दोस्तों यहां पर देखेंगे कि वर्ब्स कितने हैं। एक है कहा, इसके लिए आप आस्क्ड का यूज कर सकते हैं। एक है खरीदना यानी कि बाय, और एक है जाकर यानी कि टू गो। तो इस सेंटेंस में मेन वर्ब है कहा, इसे पहले लिखेंगे। एक दिन, वन डे। किसने कहा? रमेश ने, यह सब्जेक्ट है। रमेश आस्क्ड his wife. बाजार जाकर, इसके लिए लिखेंगे to go to the market. एक मच्छरदानी खरीदने को कहा, and buy a mosquito net. One day Ramesh asked his wife to go to the market and buy a mosquito net. उसकी पत्नी एक दुकान पर गई और दुकानदार से उसे सबसे अच्छी गुणवत्ता का जाल दिखाने को कहा। तो सबसे पहले लिखेंगे उसकी पत्नी एक दुकान पर गई। His wife went to a shop and asked the shopkeeper to show her सबसे अच्छी गुणवत्ता का जाल, the best quality net. His wife went to a shop and asked the shopkeeper to show her the best quality net. दुकानदार ने उसे एक बहुत अच्छा जाल दिखाते हुए कहा। दिखाते हुए, इसके लिए लिखेंगे शोइंग, यानी कि आईएनजी फॉर्म यूज करना है। तो यहां पर लिखेंगे the shopkeeper showing her a very good quality net said, दिखाते हुए कहा, इसलिए एंड यूज नहीं करेंगे, आप एक कोमा का यूज कर सकते हैं। The shopkeeper showing her a very good quality net said, यह सबसे अच्छी गुणवत्ता है जो आपको कहीं और नहीं मिलेगी। This is the best quality जो विच आपको कहीं और नहीं मिलेगी, यू विल नॉट, इसे शॉर्ट में आप वोंट लिख सकते हैं, बी एबल टू फाइंड कहीं और elsewhere. This is the best quality which you won't be able to find elsewhere. एक मच्छर भी इससे होकर नहीं गुजर सकता। Not even a single mosquito can pass through it. This is the best quality which you won't be able to find elsewhere. Not even a single mosquito can pass through it. उसकी पत्नी ने जाल खरीदने से मना कर दिया। मना कर दिया यानी कि रिफ्यूज कर दिया। तो यहां पर लिखेंगे his wife refused to buy the net. His wife refused to buy the net. Net यानी कि मच्छरदानी, मस्कीटो नेट। दुकानदार ने कारण पूछा तो वह बोली, मच्छर इससे नहीं गुजर सकता तो हम कैसे गुजरेंगे। तो यहां पर लिखेंगे when the shopkeeper asked the reason, इसका कारण तो आप यहां पर फोर रीड भी लिख सकते हैं। तो वह बोली, she said, मच्छर इससे नहीं गुजर सकता, यानी कि एक मच्छर, a mosquito can't pass through it, then हम कैसे गुजरेंगे, how we will pass through it. When the shopkeeper asked the reason, she said, a mosquito can't pass through it, then how we will pass through it? इसके बाद वह घर लौटी और अपने पति को सारी बात बताई। तो यहां पर लिखेंगे then she returned home and, और अपने पति को सारी बात बताई, narrated the whole matter to her husband. Then she returned home and narrated the whole matter to her husband. सारा मामला सुनकर रमेश को अपनी पत्नी की मूर्खता पर हंसी आई। Hearing the whole matter, Ramesh को अपनी पत्नी की मूर्खता पर हंसी आई। Ramesh laughed at his wife's foolishness. आप स्टूपिडिटी भी लिख सकते हैं। Hearing the whole matter, Ramesh laughed at his wife's foolishness. आइए दोस्तों ऐसे वर्ड्स के बारे में जान लेते हैं जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो आपको न्यूज़पेपर में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों अभी एक बहुत बड़ी रेल दुर्घटना हुई है जिसके लिए हम लोग सभी शोक प्रकट करते हैं। यह एक बहुत ही दुखद घटना है। जैसे दोस्तों कोई रेल का डब्बा पटरी से हट जाता है तो उसे डीरेल कहते हैं और रेल के डिब्बे को आप कोचेज कह सकते हैं। तो मान लीजिए several coaches of the Coromandel Express या जो भी गाड़ी है उसका नाम लिख सकते हैं, जो भी ट्रेन है, डीरेल्ड यानी कि पटरी से हट गई। और मान लीजिए पलट भी गई तो आप लिख सकते हैं एंड कैप्साइज्ड टू। तो दोस्तों यहाँ पर कैप्साइज का अर्थ होता है पलट जाना। नाव पलटने के सेंस में भी आप कैप्साइज वर्ब का यूज कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री ने हाई लेवल मीटिंग की तो आप कह सकते हैं the PM held a high level meeting. स्थिति का जायजा लेने के लिए to take stock of the situation. तो दोस्तों यहां पर टेक स्टॉक ऑफ का अर्थ होता है जायजा लेना। इसके साथ हमेशा ऑफ यूज करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट वर्ब है, याद रखेंगे। The PM held a high level meeting to take stock of the situation. और दोस्तों उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने एक दिन के लिए राजकीय शोक की घोषणा की है। तो इस बात को आप इस तरीके से लिख सकते हैं English में, ओडिशा सीएम और जो भी नाम है लिख सकते हैं, declared one day state mourning. दोस्तों इस मॉर्न का अर्थ होता है शोक प्रकट करना, तो यहां पर हो गया state mourning, one day state mourning यानी कि एक दिन का राजकीय शोक। Odisha CM declared one day state mourning. और दोस्तों मान लीजिए मरने वालों की संख्या इतना तक बढ़ गई तो आप इसे लिख सकते हैं, और यह एक ऑफिशियल संख्या है तो आप लिख सकते हैं ऑफिशियल डेथ टोल माउंटेड यानी बढ़ गई to 288। Official death toll mounted to 288। Death toll काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखेंगे। और जो भी नुकसान हुआ है उसे आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं, नंबर ऑफ कैजुअल्टीज।
has increased to 288। तो आप यहाँ पर कैजुअल्टीज वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। और कई घायल पैसेंजर्स का विभिन्न अस्पताल में इलाज चल रहा है, इस बात को आप English में लिख सकते हैं injured passengers are being treated, यानी कि इसे पैसिव वॉइस में लिखा जा रहा है, इलाज किया जा रहा है, जैसे मुझे पढ़ाया जा रहा है, I am being taught. तो यहाँ पर injured passengers are being treated in various hospitals. और दोस्तों जो बहुत ही बैडली इंजर्ड है तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं बैडली इंजर्ड या फिर ग्रीवसली वुंडेड, यानी कि गंभीर रूप से घायल, ग्रीवसली वुंडेड काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखेंगे। I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.